नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्ज़ाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप सभी को पता है, संपूर्ण भारत में अग्निवीर स्कीम के प्रति विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है और जो कहीं ना कहीं सही भी है, क्योंकि Army की तैयारी करने में एक से दो साल लग जाते हैं और कार्यकाल को घटाकर अब सिर्फ चार साल का रखा गया है, जिसमें कि 75 परसेंट सैनिकों को रिटायरमेंट दे दी जाएगी। तो ये कहीं ना कहीं गलत है, इसका प्रदर्शन करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये गलत है तो इसका आप विरोध प्रदर्शन करें, लेकिन आपने विरोध प्रदर्शन किस तरीके से करना है बात इस पर भी निर्भर करती है। एक तो आप शांतिप्रिय तरीके से कर सकते हैं, जैसे में बहुत से लोग जो हैं वो शांतिप्रिय तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं अग्निवीर स्कीम के प्रति, और वहीं कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि वो तोड़फोड़ कर रहे हैं, वो रेलों में आग लगा रहे हैं, सार्वजनिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये कहीं ना कहीं गलत है। आप चाहे संपूर्ण रेल व्यवस्था को आग लगा लीजिए, इससे सरकार को फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप ये सोचते हो कि ऐसा करने से सरकार को फ़र्क पड़ता है तो आप गलत सोचते हो। आप चाहे संपूर्ण सार्वजनिक चीज़ों को आग लगा लीजिए, सरकार को फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क पड़ता है सिर्फ भारत माँ को और भारत माँ में निवास करने वाले हम और आप जैसे आम लोगों पर। तो अगर आप ये मानसिकता रखकर इन सब चीज़ों को नुकसान पहुंचाते हो कि सरकार को इससे फ़र्क पड़ेगा, तो आप गलत हो। आप शांतिप्रिय तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन कर सकते हो। और बात रही समर्थन की, तो समर्थन आपके साथ ही होगा, लेकिन आप इस प्रकार के गलत तरीकों को ना अपनाएं। शांतिप्रिय तरीके से आप अपना विरोध प्रदर्शन कर सकते हो, क्योंकि Army में आपका जाने का मेन मोटिव क्या होता है, आप भारत माँ की रक्षा करना चाहते हो। और इसके विपरीत आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, आप तोड़फोड़ कर रहे हो, इससे आप भारत माँ की रक्षा नहीं, आप भारत माँ को नुकसान पहुँचा रहे हो। तो इतनी आपको समझ होनी चाहिए, क्योंकि आप पढ़े लिखे इंसान हो। और वही बात रही विरोध प्रदर्शन में, तो कुछ लोग आप देख सकते हो यहाँ पर डंडे लेके जा रहे हैं। देखिए, आप विरोध प्रदर्शन करने जा रहे हैं, आप किसी जंग में नहीं जा रहे। आपको शांतिपूर्वक विरोध प्रदर्शन करना चाहिए। ये कुछ तस्वीरें हैं विरोध प्रदर्शन की। विरोध ज़रूरी है, लेकिन आप तरीका कौन सा अपना रहे हो ये गलत है। मैं आपके विरोध का समर्थन करता हूं, लेकिन वो शांतिपूर्वक होना चाहिए। इस प्रकार के अगर आप तोड़-फोड़ करोगे तो वो असहनीय है, क्योंकि इससे आप भारत माँ को ही नुकसान पहुंचाते हो। और वही बात रही उस भर्ती की जिसका छात्र दो साल से इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने क्या किया था कि ग्राउंड क्लियर किया था, मेडिकल क्लियर किया था, सिर्फ एग्ज़ाम रहता है। तो सरकार को ऐसी गलतियां नहीं करनी चाहिए। उस भर्ती को आपको पुनः सुचारू रूप से चालू कर देना चाहिए, क्योंकि जो प्रोसीजर उसका स्टार्ट होगा अब उसमें एग्ज़ाम होना था, तो आपको एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना चाहिए, क्योंकि Army एक ऐसी भर्ती है जिसमें ग्राउंड सबसे टफ होता है। ग्राउंड के लिए मिनिमम एक से दो साल की तैयारी करनी पड़ती है। और बात रही अगर मेरे एरिया की, तो जैसे मैं कुल्लू से बिलोंग करता हूं, तो कुल्लू में क्या होता है कि सर्दियों के समय बहुत ठंड पड़ती है, और उस ठंड में भी सुबह चार बज के उठकर जो Army की तैयारी करता है वो ग्राउंड में भाग रहा होता है। तो आप समझ सकते हो कि किस प्रकार की तैयारी यहाँ पर चाहिए होती है ग्राउंड के लिए। तो बहुत मेहनत की थी बच्चों ने, जिस बहुत मेहनत से ही Army ग्राउंड क्लियर होता है। तो इस चीज़ को भी सरकार को सोचना चाहिए।
जो भर्ती प्रक्रिया उन्होंने रद्द करवा दी है उसे रद्द ना करें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है Army ग्राउंड क्लियर करने में। ये चीज़ सरकार को सोचनी चाहिए। बाकी आप विरोध करिए, आप विरोध प्रदर्शन ज़रूर करें, लेकिन इस प्रकार के रास्ते को ना अपनाएं। बस यही आपसे मैं कहना चाहूँगा कि आप शांतिपूर्वक विरोध अपनाएं, क्योंकि आप विरोध कहीं ना कहीं सही पर कर रहे हो, आप सही हो, क्योंकि आप सभी देख सकते हो कि चार साल कार्यकाल बहुत ही छोटा रहता है और Army के लिए आपको लगभग दो से तीन साल प्रैक्टिस करनी पड़ती है। और बात रही जैसे कि बहुत सी स्कीम आपके लिए यहाँ पर लाई गई है, वो पूर्ण रूप से कारगर साबित नहीं होगी, क्योंकि रेशो यहाँ पर बहुत ज़्यादा है जो सैनिक को रिटायर दे दिया जाएगा। देखो रिटायर इसमें कितने 75 परसेंट सैनिकों को रिटायरमेंट दे दी जाएगी। और ये कहा जाता है कि आपको अलग से सीटों का प्रावधान मिलेगा, तो पचहत्तर प्रतिशत इतनी संख्या में जब आप किसी सैनिकों को रिटायर करोगे तो किन किन को आप यहाँ पर इसका प्रॉफिट दोगे। जो आप कहते हो कि रिटायरमेंट के बाद भी आपको बहुत से प्रॉफिट मिलेंगे, तो बहुत ऐसे बच्चे होंगे जो इन प्रॉफिट से भी वंचित रह पाएंगे, क्योंकि कितनी ही सीटें आप दे दोगे। जैसे कि सरकार ने ये कहा था कि पुलिस में और केंद्रीय सशस्त्र सुरक्षा बलों में आपको संरक्षण दिया जाएगा, तो कितने ही बच्चों को यहाँ पर संरक्षण दिया जा सकता है। और बात रही जैसे कुछ सरकार कहती है कि चार साल के बाद आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। देखिए चार साल तक आपका पढ़ाई में ब्रेक लग जाएगा, क्योंकि Army के दौरान आपको इतना समय नहीं मिलेगा कि आप पूर्ण सुचारू रूप से अपनी तैयारी कर सके। और आप सभी जानते हो कि अगर एक दो साल या एक दो महीने भी आप पढ़ाई नहीं करते हो तो कितना गैप पड़ता है। तो इस चीज़ के बारे में सरकार को सोचना चाहिए, कार्यकाल बढ़ाना चाहिए। ये चार साल काफ़ी कम है, कुछ ना कुछ इसमें बदलाव किया जाना चाहिए। बाकी यही थी इस वीडियो में कि आप विरोध प्रदर्शन करें, लेकिन इस प्रकार के रास्ते को ना अपनाएं। यही मैं आपसे फिर से कहना चाहूँगा। और अगर आपको मेरी किसी बात से यहाँ पर दुख हुआ तो आप मुझे माफ़ करें, अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ कहा है तो आप मुझे माफ़ कर दें।